आज के वीडियो में क्रोमैग्नन मानव को चित्र सहित समझाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज से लगभग तीस हजार वर्ष पूर्व तक आधुनिक मानव का निकटतम संबंधी होमो सेपियंस यूरोप व विश्व के अन्य भागों में रहता था। मतलब ये हुआ कि लगभग तीस हजार वर्ष पहले, आज से लगभग तीस हजार साल पहले आधुनिक मानव का जो निकट संबंधी था होमो सेपियंस यूरोप और विश्व के अन्य भागों में रहता था। और यूरोप में रहने वाली जाति को क्रोमैग्नन मानव कहते हैं। जो यूरोप की जाति थी उसे क्या कहा था? क्रोमैग्नन मानव कहते हैं। इनके जीवाश्म फ्रांस के मैग्रीगर को सन अठारह सौ अड़सठ में मिले थे। फ्रांस के मैग्रीगर को सन अठारह सौ अड़सठ में इनके जीवाश्म मिले थे और ये निएंडरथल मानव से अधिक विकसित थे। इन्होंने उनका स्थान ले लिया था, यानी जितने निएंडरथल मानव विकसित थे उससे अधिक विकसित थे और इन्होंने उनका स्थान ले लिया था। ये निएंडरथल मानव की अपेक्षा अधिक सभ्य थे। मतलब जो क्रोमैग्नन मानव हैं ये निएंडरथल मानव की तुलना में अधिक सभ्य थे, बुद्धिमान थे और चालाक तथा सीधे खड़े होकर तेज चलते थे। यानी निएंडरथल मानव से अधिक सभ्य भी थे, उनसे अधिक बुद्धिमान भी थे, उनसे अधिक चालाक भी थे और सीधे खड़े होकर के तेज चलते थे और दौड़ भी सकते थे। जो क्रोमैग्नन मानव हैं ये दौड़ भी सकते थे। ये जंतुओं को पालने व शिकार में अधिक निपुण थे, यानी जंतुओं को पालते भी थे, पालने वाले जो जंतु होते थे, और शिकार करने में भी अधिक निपुण थे, अधिक अच्छी तरह से शिकार कर सकते थे। ये छोटे-छोटे परिवारों में रहते थे, यानी ये परिवारों में रहना प्रारंभ कर दिए थे और सामाजिक जीवन व्यतीत करने की दिशा में अग्रसर थे। छोटे-छोटे परिवारों में रहते थे और सामाजिक जीवन जीते थे, जीने लगे थे कह लीजिए। ये अग्नि पर भोजन पकाकर खाते थे, यानी कच्चा भोजन नहीं खाते थे, आग पर भोजन को पका लेते थे और पका हुआ भोजन खाते थे। कौन? क्रोमैग्नन मानव। ये शिकार के लिए पत्थर व हाथी के दांत के औजार, भाले, कुल्हाड़ियां, धनुष बाण आदि बनाते थे। यानी शिकार करने के लिए क्रोमैग्नन मानव पत्थर से औजार बनाता था, हाथी के दांत के औजार बनाता था, भाले बनाता था, कुल्हाड़ियां बनाता था और धनुष बाण का प्रयोग भी करता था शिकार को करने के लिए। और इन सबके अतिरिक्त कला में भी रुचि रखते थे, कला भी जानते थे और पशुपालन तथा खेती करना भी जानते थे। यानी क्रोमैग्नन मानव पशुओं को पालने भी लगे थे, पशुओं को पालते भी थे और खेती करना भी जानते थे। ये हाथी दांत के आभूषण पहनने व जानवरों की खाल के वस्त्र पहनते थे। यानी हाथी के दांत के आभूषण पहनते थे। जो हाथी के दांत होते हैं उनसे आभूषण बनाते थे और पहनते थे, जैसे लोग जेवर वगैरह पहनते हैं। और जानवरों की खाल के वस्त्र पहनते थे, जैसे लोग कपड़े पहनते हैं बिल्कुल वैसे ही जो क्रोमैग्नन मानव थे ये जानवरों की खाल के वस्त्र पहनते थे, कपड़े पहनते थे। समय मिलने पर अर्थात अवकाश के समय गुफाओं के अंदर दीवारों पर सुंदर चित्रकारी भी करते थे। यानी जब भी इनको टाइम मिलता था तो गुफाओं के अंदर जो दीवारें होती थी उन पर चित्र भी बनाते थे, चित्रकारी भी करते थे। इनमें कुछ धार्मिक प्रवृत्तियां व संस्कृति के प्रति अभिरुचि भी विकसित हो गई थी। यानी ये धर्म को मानने लगे थे, धार्मिक प्रवृत्तियां भी इनमें आने लगी थी और संस्कृति के प्रति भी अभिरुचि विकसित होने लगी थी। ये अपने मुर्दों को रीति रिवाज के अनुसार गाड़ते थे। जब कोई भी क्रोमैग्नन मानव मर जाता था उस मुर्दे को बहुत ही रीति रिवाज के साथ मिट्टी में गाड़ते थे, उसे दफनाते थे और धर्म व समाज का सम्मान करते थे, धर्म और समाज का। बता दें कि क्रोमैग्नन मानव का कद एक दशमलव पाँच जीरो मीटर से एक दशमलव आठ जीरो मीटर तक ऊंचा था। यानी जो क्रोमैग्नन मानव है ये कितने लंबे होते थे? तो एक दशमलव पाँच मीटर से एक दशमलव आठ मीटर तक ऊंचे होते थे। सीधे खड़े होकर चलते थे। गोरे रंग का चेहरा था इनका, रंग कैसा था? गोरे रंग का होने लगा था। ललाट इनका चौड़ा था, मेहराबी था। नाक सकरी थी, जो नाक होती थी इनकी सकरी होती थी, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है। अधिक उठी हुई होती थी, जो नाक है सकरी थी और अधिक उठी हुई हो, भौहें हल्की होती थी, छोटी छोटी हल्की हल्की सी भौहें होती थी। ठोड़ी स्पष्ट व विकसित थी, स्पष्ट थी और विकसित भी थी। दांत वर्तमान मानव सदृश थे, जैसे वर्तमान मानव में दांत होते हैं बिल्कुल वैसे ही इनके भी दांत होते थे। जबड़े भारी होते थे, भारी भारी जबड़े थे और मजबूत भी थे। इनकी कपाल गुहा का आयतन लगभग 1650 सीसी था। अगर कपाल गुहा की आयतन की बात की जाए क्रोमैग्नन मानव की तो लगभग में 1650 सीसी था। बता दें कि क्रोमैग्नन मानव वर्तमान मानव के सीधे पूर्वज कहे जाते हैं। जो क्रोमैग्नन मानव हैं ये वर्तमान मानव के सीधे पूर्वज कहलाते हैं। इसका मुख्य आधार इनकी समानताएं था।
भविष्य में आधुनिक मानव का विकास केवल सांस्कृतिक विकास ही प्रमुख रूप से था। क्रोमैग्नन मानव लगभग दस हजार वर्ष पूर्व विलुप्त हो गए थे या विलुप्त हो गए। आशा है आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।